Hello students, welcome to Study Circle 2.0। So कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर और डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर जो है हमारा Civil Engineering का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जो कि हमारे यहाँ दोस्तों Upbte Civil Engineering 6 semester में रखा गया है। और इसके साथ ही साथ बहुत ही ऐसे सारे बोर्ड्स हैं, जैसे मैं बात करूँ उत्तराखंड बोर्ड हो गया आपका, ठीक है, आपका बिहार है, झारखंड है, ठीक है, आपका दिल्ली हो गया। तो इन सब बोर्ड में भी दोस्तों आपको डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर जो है देखने को मिल जाएगा अगर आप लोग Civil Engineering से हैं तो, ठीक है। तो इन सब के, अ, जो बोर्ड्स के स्टूडेंट्स हैं सिविल वाले, वो भी ये सब्जेक्ट अपना कंप्लीट पढ़ सकते हैं दोस्तों यहाँ से, ठीक है। आपको सिर्फ कुछ भी नहीं करना, यूट्यूब चैनल से ज्वाइन हो जाना एंड आपका एक प्लेलिस्ट बना होगा, आप जाकर के उसको चेकआउट जरूर करें, ठीक है। उसमें वीडियो आपके डल चुके हैं, लगभग 45 वीडियो मैं डाल चुका हूँ और उसके आगे कंटिन्यू है हम लोग, ठीक है। तो वो भी धीरे धीरे आपका पूरा फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगे कंटेंट, आपको समझ में आ रहा है सारी चीज़ें, तो आप ज़रूर जो है, आ, यहाँ से अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन करें, ठीक है। और प्रिपरेशन दोनों लैंग्वेज में करा रहे हैं तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, साथ ही साथ नोट्स भी बनवा रहे हैं तो और दिक्कत नहीं होगी फिर, है ना। और चैप्टर फिनिश होने के बाद पीडीएफ नोट्स भी हम प्रोवाइड कर देते हैं, तो काफ़ी बेनिफिट रहेगा आप लोगों के लिए, है ना। चलिए खैर हम लोग पढ़ क्या रहे थे दोस्तों, तो हम लोग जो हमारा चौथा चैप्टर था दोस्तों बेल्ट जॉइंट, वो हम पढ़ रहे थे और आज ही आपका फिनिश भी हो जाएगा पूरा का पूरा, कुछ भी नहीं इसमें बचेगा, ठीक है। इस पूरे चैप्टर का आज आपका अंत हो जाएगा और कल से हम स्टार्ट करेंगे हमारा टेंशन मेंबर। तो आज हमें पढ़ना क्या है, तो कल मैंने दोस्तों आपको पढ़ाया था आपका जो आपका दोस्तों कौन सा जोड़, आपका जो बट वेल्ड जॉइंट होता है वो मैंने पढ़ाया था और अब उसी पर बेस्ड हम न्यूमेरिकल कर रहे हैं आज, ठीक है। तो आज हम उसके दो न्यूमेरिकल लेके आए हैं, हालांकि मुझे बुक में दो ही मिले क्योंकि और उसमें क्वेश्चन मुझे देखने को मिले ही नहीं, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन थे, वही कॉन्सेप्ट यूज़ होना है। तो मैंने सोचा कि आ, मैं आपको दो दो क्वेश्चन करा देता हूँ, बाकी आप लोग कर लेना, ठीक है, बुक से जो आपकी बुक में दिए गए हों। और जहाँ प्रॉब्लम हो जिस क्वेश्चन में, वो मुझे आप टेलीग्राम पे सेंड कर सकते हैं या पूछ सकते हैं, या बुक का नाम बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर बता दीजिए, एक्सरसाइज नंबर बता दीजिए, पेज नंबर बता दीजिए, तो मैं उसको सॉल्व करा दूँगा, ठीक है। हालांकि मुझे दो ही क्वेश्चन बेस्ट लगे तो मैं इनको करा देता हूँ, ठीक है। और मेरे हिसाब से आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझने चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये दो क्वेश्चन समझ लोगे तो इसमें ही पूरा काम हो जाएगा आपका, ठीक है। फिर चाहे पूरी बुक के क्वेश्चन लगा लेना आप लोग, ठीक है, जो भी आपके बट वेल्ड से रिलेटेड होंगे। चलिए तो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, दोनों लैंग्वेज में है। बोला है कि 120 एम एम और 10 एम एम माप की दो पट्टियाँ, पट्टियों का मतलब होता है फ्लैट, ठीक है, पतली पट्टी होती है उसको हम फ्लैट कहते हैं। तो उसका ये साइज़ दिया है, मतलब 120 एम एम चौड़ा है और 10 एम एम मोटा है, ठीक है। तो दो पट्टियां हमने बट वेल्ड जोड़ द्वारा जोड़नी है। कैसे? बट वेल्ड मतलब एक दूसरे को सामने रख करके जोड़ना है, ठीक है। फिर बोला है यदि वेल्ड में तनाव प्रतिबल इतना हो, मतलब एफ टी, मतलब पट्टी इतना स्ट्रेस ले सकती है, कितना, 150 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, मतलब अपने पर एम एम स्क्वायर एरिया पर वो दो, आ, जो है, आ, जो प्लेट है दोनों, वो 150 न्यूटन ले सकती है, ठीक है, समझ गए। चलिए तो बोला है कि निम्न जोड़ की सामर्थ्य ज्ञात कीजिए, किस किस की, single J butt joint, double B butt joint. तो मैं इन जोड़ के बारे में कल बता चुका था, अगर नहीं पढ़ा तो पढ़ना पड़ेगा वरना दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। इन जोड़ को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम जब थ्रोट थिकनेस निकालेंगे तो आपका वो कॉन्सेप्ट यूज़ होगा कि हमें पूरी प्लेट की मोटाई लेनी है या उसका फाइव बाई एट करना है, ठीक है। तो वो आपको तभी समझ में आएगा जब आपने कल का वीडियो देखा होगा, ठीक है, यानी लेक्चर नंबर 45 देखा होगा, ठीक है। ये मेरे हिसाब से 46 होगा, देख लेना जो भी हो, ठीक है।
तो इसके पहले का लेक्चर जरूर देख लेना, जो भी ये लेक्चर नंबर हो इसके जस्ट पहले वाला देख लेना, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए इंग्लिश में पढ़ते हैं। बोला है two plates are connected in butt weld joint, ठीक है। इफ साइज ऑफ फ्लैट ये दिया है and tensile stress in flat ये दिया है। बोला है then find the strength of the joint, कौन कौन, ये और ये, ठीक है। तो सिंपल सा है, आप बस कुछ ना करिए, इसका यहाँ पे डालिए सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन में सबसे पहले लिख लीजिए केस वन या नंबर वन जो भी आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लो फोर, किसके लिए, ये हम निकाल रहे हैं पहले वाले के लिए, four single, four single J joint या जे बट जॉइंट, जो आप डिटेल में लिखना चाहो लिख लो, जे बट जॉइंट, ठीक है। किसके लिए है, तो पहला हम सॉल्व कर रहे हैं four single J butt joint, ठीक है, समझ रहे हो, यानी हमने जो प्लेट है जे शेप में काट रखी है और वो भी सिंगल, ठीक है। चलिए तो हमें दोस्तों क्या निकालनी है, हमें निकालनी है उसकी स्ट्रेंथ, ठीक है, इन जोड़ों की स्ट्रेंथ निकालनी है। स्ट्रेंथ वही हमने बता दिया आप लोगों को कि जो आप लोग बट वेल्ड में जब स्ट्रेंथ निकालते हैं तो हम बात करते हैं उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ की। हमें क्या निकालनी है, टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालनी है, मतलब तनन सामर्थ्य निकालनी है, ठीक है। टेंसाइल जो स्ट्रेंथ है वो हमें निकालनी है, मतलब हमें पीटी की वैल्यू निकालनी है। तो पीटी की जो वैल्यू होती है उसका मैं फॉर्मूला आपको बताया था, क्या होता है दोस्तों, एरिया यानी एल इंटू टी, ठीक है, और इंटू में होता है आपका स्ट्रेस एफ टी, ठीक है, ये इतना एरिया होता है और ये स्ट्रेस होता है, ठीक है। एल आपको मैंने बताया था क्या होता है, जैसे आपकी सपोज ये प्लेट है इस तरीके से, तो ये पूरा एल होता है, ठीक है। और टी मैंने बताया था, देखिए टी आपका थ्रोट थिकनेस होता है, क्या होता है, टी आपका थ्रोट थिकनेस होता है, ये जो ये जो टी है आपका ये थ्रोट थिकनेस होता है। ये प्लेट की जो मोटाई होती है कभी कभी इसके बराबर ले लिया जाता है, कभी कभी इसका फाइव बाई एट टी करते हैं, ठीक है। तो अब वही ध्यान रखना है। तो एल तो हमें मिल जाएगा यहाँ से, क्योंकि हमें प्लेट का साइज़ दे रखा है, कितना दे रखा है, देखो एक सौ बीस गुणे दस है, तो मतलब हमें ये एल का वैल्यू तो एक सौ बीस दे रखा है, और जो इसकी मोटाई है वो कितनी दे रखी है, दस दे रखी है। तो हम कहीं ना कहीं ये बोल सकते हैं कि एल हमारे पास एक सौ बीस एम एम है, लेकिन अब जो हमारा टी दस एम एम दिया गया है प्लेट की मोटाई, क्या वही हमारा थ्रोट थिकनेस हो जाएगा या हमें इसका पाँच बचे आठ करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये आपका है सिंगल जे बट जॉइंट, और मैंने बताया था अगर आप कोई भी सिंगल जॉइंट यूज़ कर रहे हो तो उस केस में आपका जो थ्रोट थिकनेस होगा वो क्या लिया जाएगा, सबको याद होगा, थ्रोट थिकनेस मतलब जिसको हम कंठ मोटाई कहते हैं। तो कंठ मोटाई हमारे कितना लिया जाता है, five by eight into thickness of thinner plate, thickness of thinner plate. तो इसमें कोई थिनर प्लेट तो है नहीं है, दोनों ही प्लेट बराबर मोटाई की है, मतलब दोनों पट्टी हैं, दोनों जो फ्लैट हैं, तो आपकी मोटाई दस एम एम यहाँ पे ले ली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा फाइव बाई एट और इंटू टेन। इसको कैलकुलेट करोगे तो चार दूना आठ, या सॉरी आप करिए इसको किससे, दो से, तो दो चौके आठ, दो पाँच से दस, और ये हो जाएगा पचम पच्चीस, और पच्चीस बटे कितना करना है आपको, चार करना है, चार का भाग दे दीजिए तो सिक्स पॉइंट कुछ आएगा, है ना, सिक्स पॉइंट टू फाइव करके आएगा, ठीक है, ये एम एम में। तो ये तुम्हारा थ्रोट थिकनेस आ गया, बस यहाँ रख दो तो तुम्हारा पी टी का जो वैल्यू है वो निकल आएगा। एल कितना है एक सौ बीस टी कितना निकल के आएगा, six point two five into F T डेढ़ सौ। इसको कैलकुलेट कर लो तो तुम्हारा जो वैल्यू निकल के आएगा वो आएगा एक सौ बारह दशमलव पाँच किलो न्यूटन, ठीक है। मैं इसको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ क्योंकि कुछ लोगों को संतुष्टि नहीं होती है भैया, है ना। देखिए 120 और गुणे में six point two five into one five zero कितना आ गया, जल्दी देखो, ये देखो इतना न्यूटन आया है। मैं तीन अंक के बाद दशमलव लगा दूंगा तो मेरा एक सौ बारह दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है। ये किलो न्यूटन मेरा वैल्यू हो जाएगा। तो ये मेरा पहला केस है जब मैं सिंगल जे बट जॉइंट के लिए निकालूंगा। अगर मैं यहीं पे दूसरा केस ले लेता, अगर मैं दूसरा केस ले लेता four, four double B butt joint, four double B butt joint, तो आप सबको पता है कि कुछ नहीं, फॉर्मूला सेम रहना है, P T is equal to L into T और इंटू एफ टी होना, ये तो सबको पता है। बट अब जो टी लेना है, जो थ्रोट थिकनेस लेना है, वो क्या लेना है, तो मैंने बताया था कि जब आपका डबल जॉइंट हो, कोई भी, कोई भी डबल जॉइंट हो आपका, कोई भी डबल जॉइंट हो, मैंने बताया था, चाहे आपका यू हो, बी हो, जे हो, ठीक है, या आपका बेवल हो, इन सब में अगर आपको बोला गया है कि थ्रोट थिकनेस क्या होगी तो प्लेट की मोटाई के बराबर, वो भी पतली प्लेट, तो प्लेटें तो पतली है नहीं, यानी जो पट्टियाँ दी हैं पतली तो है नहीं है, दोनों बराबर हैं, तो दस ही हो जाएगा। यहाँ पे जो टी का वैल्यू है वो दस एम एम ही हो जाएगा, तो बस वही रख दो। एल आपका एक सौ बीस था, टी आपका दस हो जाएगा, एफ टी आपका डेढ़ सौ हो जाएगा। न्यूमेरिकल्स में कुछ है ही नहीं है। मैं पूरे DSS में, पूरे डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर में बट वेल्ड से इजी क्वेश्चन समझता ही नहीं हूँ, पूरे के पूरे डिज़ाइन ऑफ स्टील में। मतलब ऐसे क्वेश्चन है भैया, कैलकुलेटर अगर आपके पास है तो आप उसी से निकाल सकते हो, ठीक है, आपको पेन चलाने की ज़रूरत है ही नहीं है, ठीक है। तो ये निकाल दो, कितना आएगा, मैं इसको कैलकुलेट करके बता देता हूँ। ये आएगा एक सौ अस्सी के समथिंग। देखिए एक सौ बीस और गुणे में दस और गुणे में वन फाइव ज़ीरो, देखो ये कितना आ रहा है, एक सौ अस्सी आ रहा है। देखो एक सौ अस्सी किलो न्यूटन, तो बस ये तुम्हारा आ गया। सिंपल था क्वेश्चन, कुछ उसमें दम ही नहीं था, ठीक है। तो इस तरीके से तुम्हें सॉल्व करने हैं। चलिए कोई दिक्कत हो तो पूछ लेना, ठीक है। ये सिंपल तुम्हें फॉर्मूला पता होना चाहिए और थ्रोट थिकनेस कैसे निकालते वो याद होना चाहिए, और वो याद तभी होगा जब प्रीवियस वीडियो देखे होंगे, वरना सीधे जंप करे हो तो नहीं आएगा। मैं बता रहा हूँ, मैं कितना भी चिल्ला लूँ यहाँ पे, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारा दोस्तों जो दूसरा क्वेश्चन है उसकी ओर, और ये लास्ट क्वेश्चन होगा आज का, और इस चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। और फिर जहाँ प्रॉब्लम हो आप लोगों को मुझे कमेंट करते रहना, मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है। चलिए तो इसमें भी बोला, ये हिंदी में बट समझा देंगे पूरा। बोला है कि इतने साइज़ का तथा इतने साइज़ का आपका जो है प्लेटें हैं और निम्न प्रकार के बेल्ट जोड़ में जोड़ी गई हैं, ठीक है। तो किस प्रकार के बेल्ट जोड़ हैं तो मैं लिख देता हूँ, पहला सिंगल बी, सिंगल बी और दूसरा डबल यू, ठीक है, बट वेल्ड।
और दूसरा डबल यू बट वेल्ड, इनमें हमने जोड़ रखा है, ठीक है, इन दो प्लेटों को, एक इस साइज़ की है और एक इस साइज़ की है, ठीक है। फिर बोला है क्या कि इतने इतने साइज़ की निम्न जो प्लेटें हैं इनको हमने बेल्ट जोड़ में जोड़ा है। यदि एफ टी इतना हो तो बेल्ट जोड़ की जो है आपको स्ट्रेंथ ज्ञात करनी है। पीछे जैसा क्वेश्चन है बिल्कुल सेम टू सेम। अरे आपने कुछ भी नहीं करा, दो प्लेटें थी आपके पास, इस तरीके की दो प्लेटें थी आपकी, इनने आपने सामने जोड़ा। ये पहली प्लेट है सपोज करके, ये आपकी दूसरी प्लेट है। इसकी जो चौड़ाई है दोस्तों वो सेम है बिल्कुल, देखो ये कितना है, सौ है, इसकी चौड़ाई भी आपके पास सौ है, लेकिन जो इसकी मोटाई है मतलब जो टी का वैल्यू है वो दस है, लेकिन जो इसका टी का वैल्यू है वो आपका आठ दिया है। ध्यान से समझना, ये दस है ये आठ है, ठीक है, समझे इस चीज़ को। चलिए अब आपके केस दिए हैं कि आपको सिंगल बी बट वेल्ड की निकालनी है, दूसरा डबल यू बट वेल्ड की निकालनी है। तो हम पहला लेते हैं, मतलब सिंगल बी बट वेल्ड, ठीक है। तो हमें स्ट्रेंथ निकालनी है, मतलब हमें निकालनी है टेंसाइल स्ट्रेंथ, तो इसका वैल्यू हो जाएगा पी टी, जो कि होता है L into T into F T. तो एल तो आपको पता है कितना हो जाएगा सौ, टी कितना लेना है मतलब थ्रोट थिकनेस कितनी लेनी है, तो ये तो सिंगल का केस है ना, ये तो सिंगल का केस है, तो थ्रोट थिकनेस कितनी हो जाएगी जल्दी से बताओ। थ्रोट थिकनेस तुम्हारा कितना हो जाएगा स्मॉल टी, वो हो जाएगा five by eight into thickness of thinner plate, thickness of thinner plate. तो ये five by eight thickness of thinner plate, दोनों प्लेटों में से पतली कौन है, ये वाली आठ, तो काटो, ये आ जाएगा तुम्हारा पाँच एम एम के करीब। तो यहाँ पाँच रख दो, एफ टी तुम्हारा डेढ़ सौ हो जाएगा, कैलकुलेट कर लो, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह पंद्रह पचहत्तर और तीन जीरो, तो यानी पचहत्तर किलो न्यूटन तुम इसको बोल सकते हो। तो ये आ गया। दूसरा तुम्हारा, दूसरा तुम्हारा कौन सा है, डबल यू बट जॉइंट है, तो इसमें लिख दो टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल स्ट्रेंथ, ठीक है, ये हो जाएगा पी टी, तो ये भी एल इंटू टी इंटू तुम्हारा एफ टी हो जाएगा। एल तुम्हारा वही है भैया हंड्रेड, टी कितना होगा यानी थ्रॉट थिकनेस कितनी होगी अब, तो जो तुम्हारी थ्रॉट थिकनेस हो जाएगी स्मॉल टी का वैल्यू। अब देखिए ये डबल है, मैंने बताया था जितने सारे डबल वेल्ड होंगे आप यूज़ कर रहे हो तो थ्रॉट थिकनेस पतली प्लेट की मोटाई के बराबर हो जाएगा, यानी आठ के बराबर। तो सीधे तुम आठ एम एम यहाँ रख दोगे तो यहाँ आठ आ जाएगा, एफ टी तुम्हारा डेढ़ सौ हो जाएगा, कैलकुलेट कर लो, ठीक है। तो कितना हो जाएगा पंद्रह पने पचहत्तर, पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह आठे एक सौ बीस, तो एक सौ बीस किलो न्यूटन तुम्हारा ये आ जाएगा। बस क्वेश्चन खत्म हो गया, बस सिंपल यही था। दस से ग्यारह मिनट का वीडियो हमारा शूट हुआ, क्वेश्चन भी फिनिश हो गए। तो आप कोशिश करना आपकी बुक में जितने भी टाइप के क्वेश्चंस दे रखे हों आप उनको ट्राई करना। आपको लगे कि नहीं सर ये हमें नहीं आ रहे हैं तो मैं उनको बताऊंगा, क्योंकि मैं कितने सारे भी क्वेश्चंस करा दूं अगर आप खुद से ट्राई नहीं कर रहे तो ये समझो कि आप भाई मेहनत नहीं कर रहे हो, ठीक है। हालांकि मैं आपको बहुत सारा होमवर्क दे रहा हूँ, मैं आपको बहुत सारा होमवर्क दे रहा हूँ। देखिए ये आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अगर आपके पास बुक है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो इनको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, ठीक है। जैसे कि ये तीसरा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है, देखिए दोनों लैंग्वेज में मैं इनको समझा भी देता हूँ, ठीक है। जैसे कि इस क्वेश्चन में बोला कि आठ एम एम मोटी प्लेटों को बट जोड़ में निम्न प्रकार जोड़ा गया है, प्रत्येक अवस्था में प्रभावी कंट मोटाई ज्ञात कीजिए। प्रभावी कंट मोटाई ज्ञात करनी मतलब केवल और केवल टी का वैल्यू पूछ रहा है, टी का वैल्यू। तो जब सिंगल बी बट वेल्ड होगा तो क्या आएगी, तो आपको पता है सिंगल के केस में five by eight into T करते हैं, तो फाइव बाई एट इंटू में टी करोगे तो एट हो जाएगा, एट से एट कर जाएगा, तुम्हारा वैल्यू कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। देखो पहले का आंसर फाइव हो गया, ठीक है। तुम भाई जुबान में आंसर ला सकते हो, ऐसे क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है। दूसरा बोला है कि दोहरा बट वेल्ड, तो दोहरा बट वेल्ड में क्या होता है, थ्रोट थिकनेस प्लेट की मोटाई के बराबर हो जाती है, प्लेट की मोटाई आठ है, आठ आंसर हो गया खत्म। देखिए दूसरा क्वेश्चन, कैलकुलेटर कहाँ चला गया, मैं इसको साइड में रख लेता हूँ थोड़ा सा, है ना। देखिए दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बोला है कि इतने साइज की हमने प्लेटों को जो है दोहरे यू बट वेल्ड में जोड़ा है, ठीक है। प्लेट पर कितना अधिकतम खिंचाव बल लगाया जा सकता है अगर आपका तनन प्रतिबल इतना दिया गया है, तो डबल है भैया, तो हमारी वैल्यू कितनी हो जाएगी, प्लेट की चौड़ाई यानी सौ इंटू हमारा थ्रोट थिकनेस, तो डबल है तो हम प्लेट की मोटाई के बराबर ले लेंगे यानी कि दस, और गुणे में डेढ़ सौ कर देंगे। देखो वैल्यू कितना आ रहा है, डेढ़ सौ किलो न्यूटन। देखो ये आंसर हो गया खत्म। देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है कि दो प्लेटें इतने इतने साइज़ की हैं, तुमने इन्हें दोहरे जे बट जोड़ में जोड़ रखा है, तो सिंपल सा थ्रोट थिकनेस क्या ले लेंगे यहाँ पे जो मिनिमम होगा, ठीक है। तो वही काम करना है, फिर से 140 और गुणे में थ्रोट थिकनेस आठ हो जाएगी और गुणे में वन फाइव जीरो। देखो भैया आंसर कितना आ रहा है, आंसर कितना आ रहा है एक सौ अड़सठ। देखो ये रखा तुम्हारा अड़सठ, ठीक है, ख़त्म। तो तुम ये सब कर लो, मैं कैलकुलेशन करके कहाँ कहाँ तक तुम्हें दिखाऊँ, मतलब एकदम मतलब ऐसे क्वेश्चन दे रखे भाई, देने वाले को भी तुम्हें थोड़ा बहुत शर्म नहीं आई है कि क्या हम उसी टाइप के क्वेश्चन दे रखे हैं, क्या करें, क्वेश्चन ही ऐसे बनते होंगे। अब देखिए यहाँ पे एक प्लेट है, बोला है एक प्लेट जिसकी चौड़ाई इतनी है, मोटाई इतनी है, इसे एक अन्य प्लेट जिसकी माप इतनी इतनी है, इसे एक हरे बट जोड़ में जोड़ने के लिए प्लेट की भार वहन क्षमता ज्ञात करो। बताओ इसमें नहीं कर पाओगे, कितना हो जाएगा इसका, इसका हो जाएगा 120, फिर गुणे में, अब ये सिंगल है, क्या है ध्यान से देखो, ये तुम्हारा सिंगल यू है, तो जब सिंगल यू है तो थ्रोट थिकनेस पाँच बटे आठ और पतली प्लेट की मोटाई, तो इसकी मोटाई बारह है, इसकी सोलह है, तो तुम इसकी निकाल लोगे मतलब पाँच बटे आठ गुणे में बारह, तो चार दूना आठ और चार ती बारह हो जाएगा, तो ये पाँच ती पंद्रह और बटे में दो मतलब सात दशमलव पाँच तुम्हारी थ्रोट थिकनेस हो जाएगी। तो seven point five into one five zero कितना आ रहा है वैल्यू बताओ, एक सौ पैंतीस किलो न्यूटन आ रहा है। देखो ये रहा तुम्हारा आंसर। कुछ है क्वेश्चन में, कुछ नहीं है। देखो फिर इसमें बोला है कि एक दोहरे बी बट जोड़ में यानी डबल बी बट जॉइंट में हमने क्या करा है, दो प्लेटों को, एक इतने साइज़ की है तथा इतने साइज़ की है, चित्र 3.7 के अनुसार जोड़ा है। भैया 3.7 कहाँ है, होगा कहीं पे, ठीक है। जोड़ की सामर्थ्य ज्ञात करिए, तो ये भी मतलब एक तरीके से सिंपल क्वेश्चन है, तुम इसको लगा सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन अधूरा है जैसा भी हो, ठीक है दोस्तों। तो लगभग देखिए सात क्वेश्चन ये दो मैंने करा दिए, नौ क्वेश्चन तुम्हारे हो गए, तो इतना काफ़ी है तुम्हारे लिए। हालांकि ये क्वेश्चन इतना मैं इंपॉर्टेंट नहीं कहता इनको, क्योंकि ये मतलब एकदम जीरो लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है, कोई भी कर सकता है इनको, तो करना है। और आपका ये जो चैप्टर पूरा फिनिश हुआ, ठीक है। मैंने इनका जो सॉल्यूशन भी बताया किस तरीके से करना है, और उन्हीं लोगों को समझ में भी आया, आया होगा, क्योंकि जो बेसिक से पढ़े होंगे मेरे साथ रेगुलर रहे हैं उन्हीं को समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए, तो ये चैप्टर पूरा फिनिश हुआ हमारा। अब हम जो हमारा अगला जो चैप्टर होगा दोस्तों उसकी स्टार्टिंग करेंगे, ठीक है। और अगला जो चैप्टर होगा हमारा वो होगा टेंशन मेंबर। अगला चैप्टर कौन सा होगा हमारा, तनन उपांग, ठीक है, टेंशन मेंबर। अगला जो चैप्टर होगा हमारा, अगला जो चैप्टर होगा हमारा टेंशन मेंबर होगा। हालांकि यहाँ पे भी तो क्वेश्चन दे रखे हैं भैया, अरे यहाँ पे भी तो क्वेश्चन दे रखे हैं। इस क्वेश्चन, इस, इस चैप्टर, इसमें क्या कहानी है, एक सेकंड रुको, और क्वेश्चन दे रखे हैं। बोला था, देखिए सातवां क्वेश्चन है, उसका कंप्लीट पार्ट आगे दिया, मैं वो भी बता देता हूँ। देखिए बोला था एक दोहरे बी बट जोड़ द्वारा दो प्लेट है, इतनी और इतनी को चित्र के अनुसार जोड़ रखा है। भैया देखो ये है, ये देखो चित्र के अनुसार ये जोड़ रखा है, ठीक है। अगर तुम्हारा स्ट्रेस इतना हो तो हो तो क्या करना है, यदि जोड़ एक हरा हो तो इसकी सामर्थ्य ज्ञात कीजिए। एक हरा है भैया, ज्ञात कर लो, बताओ एक हरा है तो थ्रोट थिकनेस तुम्हारी पतली प्लेट के अकॉर्डिंग हो जाएगी, तो ये तुम कर सकते हो। बोला है दिए गए चित्र में सामर्थ्य ज्ञात कीजिए, नहीं ज्ञात कर पाओगे भैया। दो प्लेटें तुमने जोड़ रखी हैं, दो प्लेटें तुमने क्या कर रखी हैं, जोड़ रखी हैं सिंपल तरीके से, ठीक है। तो देखिए ये उनका साइज़ है और सामर्थ्य किसमें ज्ञात करनी है कुछ बोला ही नहीं है, तो तुम चाहे सिंगल मान लो इसको चाहे डबल, है ना। लेकिन सर सिंगल भी नहीं मानना, डबल भी नहीं मानना, सर डबल ही मानना, क्योंकि फिगर में देखो ये डबल है, ये डबल है, ध्यान रखो, ये डबल बी है तुम्हारा, समझे, ये डबल बी है, तो थ्रोट थिकनेस कितनी हो जाएगी तुम्हारा दस, तो दस गुणे में तुम्हारा सौ और गुणे में डेढ़ सौ, ठीक है, तो ये डेढ़ सौ किलो न्यूटन आ जाएगा। देखो ये आंसर भी रखा हुआ है। इसी तरीके से तुम्हें ये करना है, सिंगल बी में सिंगल और डबल बी में, तो कर लोगे तुम भाई, है ना, मुझे इस पर टाइम वेस्ट मत कराओ, ओके। कोई दिक्कत हो किसी भी क्वेश्चन में तो मुझसे पूछ लेना एक बार, है ना। तीन क्वेश्चन ये भी लगा लेना, तो नौ ये हो गए, दो क्वेश्चन मैंने करा दिए, ग्यारह क्वेश्चन हो गए पूरे के पूरे, ठीक है। तो अब हमारा जो अगला चैप्टर होगा वो होगा टेंशन मेंबर स्टार्ट, ठीक है, और वो हमारा अगला वीडियो होगा, ठीक है। चलिए, तो आपको लेक्चर कैसे लग रहे हैं भाई, पसंद आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, ठीक है। कोई डाउट कहीं कोई कन्फ्यूजन अगर रह रही है तो आप बेझिझक होकर के मुझे कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं बहुत जल्द जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें। Thank you and thanks for watching.